अन्नदाता सलाहकार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज अपन बात करेंगे चने में घेघरे बनने पर कौन सा स्प्रे करें जिससे कि अपन को अच्छा उत्पादन मिले। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, चने में दाने बनने की अभी अवस्था है और इसमें अभी आप सबसे पहले इल्ली का स्प्रे करें, क्योंकि इस अवस्था पर इल्ली बहुत ज़्यादा मात्रा में नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि घेघरे के अंदर इल्ली जाने पर वह अंदर का सारा दाना ख़त्म कर देती है, खा जाती है, जिससे कि उत्पादन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो सर्वप्रथम आप अपने चने के खेत में इल्ली के प्रकोप का पहचान करें, उसके अंदर किसी प्रकार से ज़्यादा मात्रा में इल्ली का प्रकोप तो नहीं है, और अगर इल्ली का प्रकोप नहीं है और पहले आपने अगर हाई मॉलिक्यूल का स्प्रे नहीं किया है तो पहले स्प्रे में आप इमामेक्टिन बेंजोइट सिंगल का स्प्रे कर सकते हैं, पंद्रह लीटर पानी के साथ दस ग्राम। उसी के साथ अगर आप दूसरा स्प्रे कर रहे हैं और चने में अभी इल्ली आपको दिख रही हैं और आपके लगभग सारे घेघरे बन चुके हैं, तो आप इसमें इमामेक्टिन बेंजोइट पचास ग्राम बीघा, साथ में आप प्रोपेनोपास पचास परसेंट दो सौ एम एल बीघा, साथ में आप इसमें न्यूट्रिएंट्स के रूप में दाने बनने की अवस्था है तो आप जीरो जीरो पचास तीन सौ ग्राम बीघा अनुसार उपयोग में ले सकते हैं, जिससे कि आपको अच्छा उत्पादन मिले। अधिक जानकारी के लिए आप अन्नदाता सलाहकार यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके जानकारी ले सकते हैं। जिन किसान भाइयों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन घंटी के बटन को दबाएं, जिससे कि नई आने वाली जानकारी आप तक पहुंच सके।